My dear students, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास नाइन्थ की बुक सिविक्स और या हम कह सकते हैं डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स वन का चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है ELECTORAL POLITICS और इस वीडियो का पार्ट टू है ये। पार्ट वन मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूँ और इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ MULTIPLE CHOICE QUESTIONS और या फिर कहीं INTERNAL QUESTIONS जो हैं जो आपकी हेल्प करने वाले हैं आपके एग्जामिनेशंस में। तो look at the very first question here, आपको बताना है what is an elected representative from the state assembly called, यानी जो एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होता है एक स्टेट असेंबली से उसको क्या कहा जाता है। तो ऑप्शन आपके सामने है एमसी या फिर हम कहें मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर कहें एमएलए या फिर कहें बोथ बी एंड सी, दोनों करेक्ट होने चाहिए यहाँ पर। तो बच्चों हम कहेंगे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली या एमएलए दोनों एक ही चीज़ है। तो करेक्ट आंसर क्या है, option D both B and C. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 के लिए। Which is the best definition of reserved constituency, यानी रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी की बेस्ट डेफिनेशन क्या हो सकती है। तो ऑप्शन आपके सामने है when a constituency is reserved for the common man, या when a constituency is reserved for the president, और when a constituency is reserved for the people of scheduled caste and scheduled tribes, या फिर कहें ऑल ऑफ दीज, सभी के सभी करेक्ट होने चाहिए यहाँ पर। तो बच्चों बेस्ट डेफिनेशन बनती है ऑप्शन सी, जिसमें ये कहा गया कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को आप रिजर्व करेंगे for the people of scheduled caste and scheduled tribes, ताकि उन लोगों को भी जो है रिप्रेजेंटेशन का मौका मिले, otherwise they will never be able to come forward और ना ही वो अपने लोगों के जो है ओपिनियंस आगे रख पाएंगे। तो इसलिए जो है ये रिजर्व सीट्स का एक जो है कोटा या एक सिस्टम जो है स्टार्ट हुआ है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट के लिए। In the Lok Sabha how many seats are reserve for scheduled caste. अब आपको बतानी है कि अगर लोकसभा की बात करें तो वहां पर शेड्यूल्ड कास्ट के लिए कितनी जो है सीट्स फिक्स हैं। तो ऑप्शन आपके सामने है 76, 77, 78 या फिर 79। तो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 79। और देखिए ब्रैकेट में मैंने 84 क्यों लिखा है, क्योंकि ये जो 79 है अगर डेटा इसकी बात करें तो ये पुराना डेटा है और अगर लेटेस्ट डेटा की बात करें तो 84 सीट्स रिजर्व की जाती हैं इनके लिए। अब चलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, question number 29। In the Lok Sabha how many seats are reserve for scheduled tribes. अब शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए कितनी सीट्स रिजर्व की जाती हैं, तो ऑप्शन आपके सामने है 41, 44, 48 या फिर 49। तो बच्चों यहां पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए यानी 41। लेकिन अगर लेटेस्ट आज, आज की डेट में अपडेट देखें तो 47 सीट्स हैं वो रिजर्व की जाती हैं। तो ये आपको मैंने लेटेस्ट अपडेट दिया, लेकिन अगर आप अपनी बुक को फॉलो करेंगे तो आपको 41 अगर ऑप्शन आता है तो you will have to put up that one, यानी 41 आपको जो है वहां करेक्ट आंसर देना होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 के लिए। What is the name given to the list of those who are eligible for vote, यानी जो है उस लिस्ट को क्या नाम दिया जाता है जिसमें जो है सभी कैंडिडेट्स का नाम लिखा होता है जो वोट के लिए एलिजिबल होते हैं, वोट दे सकते हैं। तो ऑप्शन आपके सामने है इलेक्टोरल रोल या फिर वोटर्स लिस्ट या ओनली ए या फिर हम कहें बोथ एंड बी दोनों ही करेक्ट होने चाहिए यहाँ पर। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर क्या है? बोथ ए एंड बी दोनों ही करेक्ट हैं। इलेक्टोरल रोल भी बोल सकते हैं आप या फिर उसे वोटर्स लिस्ट भी बोल सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के लिए। What is the age of the all the citizens who can vote अब आपको बताना है कि एज क्या है उन सभी सिटीजन्स की जो वोट दे सकते हैं। तो ऑप्शन आपके सामने है sixteen years and above seventeen years and above eighteen years and above या फिर ट्वेंटी वन ईयर्स एंड अबव तो बच्चों यहाँ पर भी एक मिस्ट्री है कि कुछ सालों तक तो हम कह सकते हैं कि ये एज जो है ट्वेंटी वन थी बट आज की डेट में अगर हम देखें तो वो एज क्या है एटीन ईयर्स एंड अबव यानी जो भी बच्चे एटीन ईयर्स प्लस क्रॉस कर जाते हैं तो वो एलिजिबल हो जाते हैं राइट टू वोट के। अब चलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन 32 है after how much time a complete revision of the voters list take place कितने वक्त के बाद जो है एक रिवीजन होती है वोटर्स की लिस्ट की? तो यानी उसमें ये देखना होता है कि कितने लोग जो हैं उनकी डेथ हो गई है या कहीं से ट्रांसफ़र हो गया तो एक वोटर लिस्ट फिर से तैयार की जाती है। तो कितने साल के बाद? After four years after five years after three years या फिर आफ्टर सिक्स ईयर्स तो बच्चों, यहाँ करेक्ट आंसर है option B after five years जो है वो लिस्ट फिर से तैयार की जाती है। क्वेश्चन थर्टी थ्री देखिए what is the full form of EPIC अब आपको एपिक की फुल फॉर्म बतानी है, क्या होती है फुल फॉर्म तो ऑप्शन आपके सामने है election photo identity card second option है electoral photo identity card third है इलेक्शन फ़ोटो आइडेंटिफाइंग कार्ड या फिर फोर ऑप्शन देखिए इलेक्टोरल फ़ोटो आइडेंटिफाइंग कार्ड तो बच्चों, यहाँ करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? एपिक की full form yes the right answer is option A election photo identity card जो है ये इसकी एग्जैक्ट फॉर्म है। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टी फोर के लिए। When political parties nominate their candidates who get the party symbol and support, the party's nomination is often called, यानी पार्टी की इस नॉमिनेशन को क्या कहा जाता है? जब आप पॉलिटिकल पार्टी होती है वो अपने कैंडिडेट्स को नॉमिनेट करती है कि ये हमारा एक कैंडिडेट है और उसको पार्टी का सिंबल मिल जाता है, पार्टी की सपोर्ट मिलती है। तो इस नॉमिनेशन का जो दूसरा नाम है वो क्या होना चाहिए? तो ऑप्शन आपके सामने है, पार्टी कैंडिडेट बोलेंगे इसे, या पार्टी टिकट बोलेंगे, या पार्टी नॉमिनेशन बोलेंगे, या पार्टी पॉलिटिक्स बोलेंगे। तो बच्चों इसे नाम दिया जाता है पार्टी टिकट, यानी पार्टी की टिकट मिल गई है इसे, तो it means he will represent the party जो भी इलेक्शंस होंगे उसमें। क्वेश्चन थर्टी फाइव है, when does the campaigning for election take place in India, यानी इलेक्शन की कैंपेनिंग जो है वो किस टाइम होती है इंडिया के अंदर। तो ऑप्शन आपके सामने है for a two week period between the announcement of final list of candidates and the date of polling.
या फिर कहें फॉर ए पीरियड ऑफ, या टू डेज के लिए होती है period between the announcement of the final list of candidates and the date of polling, या फिर थ्री वीक का टाइम पीरियड होता है, या फिर हम कहें कि ये टाइम पीरियड होता है टू मंथ का जब अनाउंसमेंट हो जाती है फाइनल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स की या फिर डेट ऑफ पोलिंग। तो हम यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर क्या लेंगे बच्चों? Yes, the right answer is option A, जिसमें ये बताया गया कि ये टू वीक पीरियड टाइम होता है between the announcement of final list of candidates, यानी जब जो पॉलिटिकल पार्टी अपने पूरे कैंडिडेट्स की लिस्ट फाइनल अनाउंस कर देते हैं कि हमारी तरफ से ये कैंडिडेट जो है लड़ने वाले हैं, और वो टाइम पीरियड होता है डेट ऑफ पोलिंग के बीच का, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं टू वीक का टाइम पीरियड आप मान सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टी सिक्स, यानी when did Indira Gandhi give the famous slogan गरीबी हटाओ? उन्होंने ये फेमस स्लोगन कब दिया था? ऑप्शन आपके सामने है in the state legislative assembly elections of nineteen seventy, in the Lok Sabha elections of nineteen seventy one, in the Lok Sabha elections of nineteen seventy seven और in the Lok Sabha elections of nineteen seventy six. तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है option, yes the right answer is option B, in the Lok Sabha elections of nineteen seventy one, जब उन्होंने ये फेमस स्लोगन दिया था। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टी सेवन के लिए, save democracy was the slogan given by, यानी ये, ये स्लोगन किसने दिया था? सेव डेमोक्रेसी वाला स्लोगन जो है, और ये इलेक्शंस हुए थे नाइनटीन सेवेंटी सेवन में। तो अब आपको ब्लैंक को फिल करना है, लोकदल ने, कांग्रेस पार्टी ने, बीजेपी ने या फिर जनता पार्टी ने। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है जनता पार्टी। उन्होंने ये बड़ा फेमस स्लोगन दिया था कि सेव डेमोक्रेसी, और इसके पीछे का रीजन बता देता हूँ, आपकी बुक में मेंशन नहीं है। उसका रीजन क्या है कि नाइनटीन सेवेंटी फाइव में मिसेस इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी थी, और वो भी ऑल ऑफ ए सडन, तो जिसकी वजह से जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स हैं उनको काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, उनको जेल में भी जाना पड़ा। तो इसलिए इन्होंने कहा था कि अगर आप डेमोक्रेसी बचाना चाहते हैं तो आपको हमें वोट देना होगा, लाइक उन्होंने ये स्लोगन दिया था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट के लिए, when did the left front use the slogan of land to the tiller, यानी ये जो लेफ्ट फ्रंट पार्टी उन्होंने ये स्लोगन कब दिया था लैंड टू द टिलर? तो ऑप्शन आपके सामने है in the Lok Sabha elections of nineteen seventy seven, in the West Bengal assembly elections of nineteen seventy seven, या in the state of Bihar elections of nineteen seventy six, या in the West Bengal assembly elections of nineteen seventy six. तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर क्या है? यस अगेन फिर से राइट आंसर है ऑप्शन बी, जिसमें ये बोला गया कि जो वेस्ट बंगाल असेंबली इलेक्शंस हुए थे नाइनटीन सेवेंटी सेवन में। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टी नाइन में, protest the self respect of the Telugus. अब ये protest the self respect of the Telugus एक स्लोगन है जिसको यूज किया था the leader of the Telugu Desam party in Andhra Pradesh assembly elections में नाइनटीन एटी थ्री में। अब आपको उस लीडर का नाम बताना है जिनका ये स्लोगन है। तो ऑप्शन आपके सामने है एन टी रामाराव या फिर टी एन रामाराव या एस कृष्णमूर्ति या फिर हम कहें, अ, ममता बनर्जी।
तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है एन टी रामाराव, यानी ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन 40 है, how much a party और a candidate can spend in the constituency for a Lok Sabha elections. यानी बच्चों ये डिफरेंस आपको समझना होगा, जो लोकसभा इलेक्शंस होते हैं वो सेंटर के लिए होते हैं, यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए होते हैं। तो वहाँ पर एक कैंडिडेट या एक पॉलिटिकल पार्टी कितना पैसा खर्च कर सकते हैं, जो लिमिट फिक्स की गई है, not more than 20 lakh, not more than 25 lakh, not more than 30 lakh या not more than 50 lakh. तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है option B, not more than 25 lakh जो है वो खर्च नहीं कर सकते इससे ज्यादा। ऐसे ही अगर हम कहें how much a party और a candidate can spend in a constituency for an assembly election, यानी अगर स्टेट की बात करें, जब स्टेट में इलेक्शन होते हैं, अ, एम एल एज के लिए, तो उस टाइम जो है कितना पैसा खर्च कर सकती है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या leader, not more than 20 lakh, not more than 10 lakh, not more than 30 lakh या फिर नॉट मोर देन 25 लाख। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है नॉट मोर देन 10 लाख, यानी इस 10 लाख से ज्यादा वो खर्च नहीं कर सकते। अब आपको बताना है क्वेश्चन 43 में, 42 में what is a ballot paper. Ballot paper actual में क्या होता है? It's a sheet of paper on which the names of the contesting candidates along with the party name and symbols are listed. या फिर कहें कि एक शीट ऑफ पेपर होती है जिस पर जो है names of the party head along with the party name and symbols are listed. या फिर कहें ये एक ऐसी शीट होती है पेपर की जिसमें जो नेम्स होता है एक्स चीफ मिनिस्टर होता है along with the party name and symbols are listed. या एक कलरफुल पेपर होता है जिसमें नेम्स होते हैं कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स के along with the name and symbol of the India, यानी symbols of India are listed. तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए बच्चों? यस, जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जिसमें ये बताया गया कि एक शीट ऑफ पेपर होती है जिस पर जितने भी कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स हैं उनकी नेम्स होते हैं along with the party name, जिस पार्टी से वो बिलोंग करते हैं या पार्टी का सिंबल जिस पर वो चुनाव लड़ रहे होते हैं, तो उसे हम बोलते हैं बैलेट पेपर। अब चलते हैं क्वेश्चन 43 में, what is the full form of EVM. EVM की फुल फॉर्म क्या है? Electronic voter machine, electronic voting machine, extra voting machine या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मेथड। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 44 के लिए। अगर हम अपनी कंट्री की बात करें, हु कंडक्ट्स द इलेक्शन, यानी इलेक्शन कौन कंडक्ट करता है, तो ऑप्शन आपके सामने है प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या इलेक्शन कमीशन या फिर इलेक्शन कमेटी। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है इलेक्शन कमीशन। और ये, ये भी आपके लिए जानना जरूरी है कि इलेक्शन कमीशन जो है एक बिल्कुल सेपरेट बॉडी है, जो है यानी जिसके पास फुल पावर होती है, जैसे कि लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव या जुडिशरी के पास है, वैसे ही इलेक्शन कमीशन का अपना एक अलग डिपार्टमेंट है और ये अपने फ्री माइंड होके काम करते हैं।
इसी से रिलेटेड है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी who appoints a chief election commissioner यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट कौन करता है? तो ऑप्शन आपके सामने है prime minister president the जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट या फिर द कैबिनेट तो बच्चों, यहाँ करेक्ट आंसर है प्रेसिडेंट और बच्चों, यहाँ ये भी बताना चाहूँगा आपको कि प्रेसिडेंट जब एक बार चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट कर देते हैं तो उसके बाद जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, उनको किसी से कोई मतलब नहीं होता, वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करते हैं और अपने हिसाब से ही इलेक्शंस कंडक्ट करवाते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन 46 के लिए। People's participation in election is usually measured by voter turnout figures अब आपको बताना ये टर्नआउट फिगर क्या होता है एक्चुअल में? टर्नआउट फिगर यानी it indicates the number of women voters या फिर ये इंडिकेट करता है नंबर ऑफ़ मेन वोटर्स या it indicates the percentage of eligible voters who actually cast their votes या हम कहें नन ऑफ़ दीज तो एक्चुअल में बच्चों टर्न आउट जो फिगर होता है वो होता है जो total percentage of eligible voters है जिन्होंने एक्चुअल में अपना वोट दिया है, वो परसेंटेज निकाली जाती है, उसे हम टर्न आउट कहते हैं कि कितना जो है फिगर हमारा आया है। अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए what is the position of turnout in India अगर इंडिया में पोजीशन की बात करें टर्न आउट की, यानी कितने लोग वोट देते हैं तो ऑप्शन है इट हैज़ रिमेन स्टेबल यानी ये काफ़ी टाइम से स्टेबल है, या इट हैज़ गोन अप या ओनली ए या फिर बोथ ए एंड बी तो बच्चों एक्चुअल में स्टेटमेंट इसलिए आई है क्योंकि इंडिया का और इंग्लैंड का कंपैरिजन किया गया है। तो इंग्लैंड में क्या हुआ है कि जो मैक्सिमम लोग हैं वो वोट नहीं देते तो उनका जो है काफ़ी 72 से लेकर अब नीचे तक जो है ना 72 परसेंट से लेकर नीचे तक डाउनफॉल आया है, यानी 60 तक आ गए लेकिन हमारा क्या हुआ है, हम ऑलमोस्ट स्टेबल भी रहे हैं और कई बार ऐसा हुआ है ऊपर भी चले गए हैं। तो यानी ऑप्शन करेक्ट क्या होना चाहिए, बोथ ए एंड बी। अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, barring very few disrupted elections अगर कुछ खराब इलेक्शंस को छोड़ दें तो जो इलेक्टोरल आउटकम्स हैं उनको ऐसे एक्सेप्ट किया जाता है as by the defeated party. तो कैसे एक्सेप्ट करते हैं, वो कहते हैं इलीगल या अनफॉर्चुनेट या कहेंगे पीपल्स वर्डिक्ट या फिर कहेंगे पीपल्स चॉइस। तो बच्चों अगर हम आपके चैप्टर के अकॉर्डिंग लिए तो यहाँ करेक्ट आंसर है वो इस हार को ऐसे एक्सेप्ट करते हैं जैसे पीपल्स वर्डिक्ट, यानी पीपल ने जो जजमेंट देनी थी वो उन्होंने दे दी है। तो इस तरह इस वीडियो को यहाँ स्टॉप करूँगा और आई होप सो ये क्वेश्चंस आपको हेल्प करेंगे। So thank you really very much for watching Taran Sir Classes और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So thank you very much once again and have very nice day.